Hello everyone and welcome back to the channel. So guys, I hope आप सबके एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी चल रही होगी। एंड आज इस वीडियो में हम लोग आपके rbi grade B exam के फेज़ टू के ईएसआई सब्जेक्ट का ईयर 2023 के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करेंगे एंड समझेंगे जो एग्जाम में आपका क्वेश्चन पेपर आया था उनमें जो क्वेश्चन थे वो syllabus के किस पॉइंट से थे, उनका वेटेज क्या था, क्वेश्चंस का नेचर क्या था, स्टैटिक था या करंट था, एंड साथ ही साथ हम लोग समझेंगे उन क्वेश्चंस का डिफिकल्टी लेवल क्या था, क्वेश्चंस इजी थे, मॉडरेट थे या डिफिकल्ट थे। एंड गाइज, इस वीडियो सीरीज में मैं आपको ईएसआई क्वेश्चन पेपर का 2023, 2021 एंड 2022 के एनालिसिस करूंगा एंड अनुराग सर आपके एफएम सब्जेक्ट का 2023, 2022 एंड 2021 का एनालिसिस करेंगे। So let's start this video. And आप सबके मन में क्वेश्चन सबसे पहले उठ रहा होगा कि हमें PYQ का एनालिसिस करना ही क्यों है, तो उसके हमारे मेजर फाइव रीजन है। पहला है एसेस your preparedness. अब इससे मेरा मतलब ये है कि जब भी आप कोई टॉपिक को पढ़ रहे होते हैं अपने सब्जेक्ट के, लेटेस्ट सपोज आप ईएसआई के कोई भी टॉपिक को पढ़ रहे हो, ठीक है, आपने टॉपिक जो भी आपने सोर्सेज फॉलो किए उससे पढ़ाई करी अच्छे से, आपको लगा आपने उस टॉपिक को होलिस्टिकली कंप्लीट कर लिया है। अब आप यहाँ पे अगर PYQ को सॉल्व कर रहे हो एंड आप जब सॉल्व कर रहे हो आपको समझ में आएगा कि आपने उस टॉपिक को वाकई में होलिस्टिकली कवर किया है कि नहीं किया है, या कोई आपने लूप होल या कोई आपका कोई पॉट होल रह गया है जिसको आपने कवर नहीं किया, उस सोर्स से आपको दूसरे सोर्सेज को रिफर करना है, आपको समझ में आएगा। सो बेसिकली आपको समझ में आएगा इससे ये कि आपकी प्रिपरेशन का लेवल क्या, आपने उस टॉपिक को अच्छे से कंप्लीट कर लिया है कि नहीं कर लिया है या कुछ बाकी है। सेकेंड है वीक पॉइंट्स आपको समझ में आएंगे। जब भी आप PYQ का एनालिसिस करते हो आपको समझ में आता है कि आपका कौन सा पॉइंट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड कौन सा पॉइंट कम स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि हर सब्जेक्ट में आप कंप्लीटली आप, आपको सब कुछ नहीं आ सकता। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिनमें आपको बहुत अच्छे समझ में आता है, कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं आपको बिल्कुल नहीं समझ में आता, आप चाहे जितनी कोशिश करो, अगर आता भी है तो बहुत कम समझ में आता है। तो वो आपको यहाँ से समझ में आएगा कि आपको कौन से टॉपिक्स पे ज़्यादा जोर देना है, कौन से टॉपिक पे ज़्यादा मेहनत करनी है। थर्ड है जब आप allow you to plug the holes in your preparation. So basically इससे मतलब ये आपको जब वीकनेस अपनी समझ में आ जाती है तो उन वीकनेस को आप उसको प्लग करते हो, ज़्यादा प्रिपेयर करते हो, ज़्यादा मेहनत करते हो, कुछ शॉर्टकट्स बनाते हो, माइंड मैप बनाते हो, ताकि उसका आप उस चीज़ को भूलो नहीं। नेक्स्ट उसके बाद हमारा आइडेंटिफाई द ट्रेंड एग्जाम। जब आप PYQ का एनालिसिस करते हो आपको समझ में आता है कि आपका एग्जाम का ट्रेंड क्या आ रहा है, क्योंकि हर एग्जाम का जो एग्जामिनर होता है कुछ ट्रेंड को फॉलो करता है, उसकी कुछ साइकी होती है जिसके कुछ उसको टॉपिक्स पसंद होते हैं, जिससे एग्जाम को एग्जामिनर आपका जो क्वेश्चन ज़्यादा देना पसंद करता है। तो आप जब PYQ का एनालिसिस करोगे लास्ट फोर टू फाइव ईयर का, तो आपको समझ में आएगा कि कौन से syllabus के पॉइंट्स ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, कौन से कम आ रहे हैं। सो उस अकॉर्डिंगली आप अपना ज़्यादा टाइम उन टॉपिक्स पे इन्वेस्ट करोगे जिससे एग्जाम में क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं एज कंपेयर टू उन टॉपिक जिनमें एग्जाम में क्वेश्चन कम आ रहे हैं। एंड लास्ट है identify the low hanging fruits. अब हर सब्जेक्ट में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे हर साल एग्जाम में क्वेश्चंस आते आते हैं, चाहे आपका बजट हुआ या सर्वे हुआ या रिपोर्ट्स हुए, कुछ ऐसे टॉपिक्स जैसे ईएसआई में इन टॉपिक्स होते हैं जिससे क्वेश्चंस आते जाते हैं। तो आपको समझ में आएगा कि ऐसे कौन सी चीज़ें जिनसे हर साल एग्जाम में क्वेश्चन आ ही रहा है, तो आप उनको हर हाल में कंप्लीट अच्छे से पढ़ाई करोगे उन टॉपिक्स की, उनको समझोगे ताकि उन लो हैंगिंग फ्रूट्स को आप ग्रैब कर सको। अब मूव ऑन करते हैं, समझते हैं आपका ईएसआई सब्जेक्ट जो क्वेश्चन पेपर आता है उसका मेन पैटर्न क्या होता है। तो हमारे यहाँ पे दो सेक्शन में आपका ईएसआई का पेपर डिवाइडेड होता है। पहला सेक्शन आपका होता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का, ठीक है। आपका पहला सेक्शन होता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का, इसमें टोटल आपके थर्टी क्वेश्चंस होते हैं एंड इन थर्टी क्वेश्चंस में आपके ट्वेंटी क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपके टू मार्क के होंगे, ठीक है, एंड टेन क्वेश्चन आपके ऐसे होंगे जो आपके वन मार्क के होंगे। एंड ये थर्टी के थर्टी क्वेश्चन आपके कंपलसरी होंगे एंड उनको जो टाइम लिमिट मिलती है आपको, आपको ईएसआई के लिए टोटल टाइम लिमिट आपको जो मिलती है वो वन ट्वेंटी मिनट्स मिलती है और टू आवर, ठीक है, दो आवर में आपको पेपर करना होता है। पर ऑब्जेक्टिव सेक्शन करने के लिए आपको टाइम लिमिट मिलती है, आपको मिलती है थर्टी मिनट्स, ठीक है। आधे घंटे के अंदर आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने होंगे। जब आप फेज टू का पेपर देने जाओगे, एग्जाम सेंटर में बैठोगे, तो सबसे पहले आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का देने को मिलेगा, आप सब्जेक्टिव में बाद में स्किप कर पाओगे। पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप अटेंड करोगे। सेकंड हमारा सेक्शन आता है डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस का, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस का आपका सेकंड आता है। इसके लिए आपको नाइन्टी मिनट्स मिलते हैं एंड यहाँ पे आपको टोटल सिक्स क्वेश्चन मिलते हैं, ठीक है, टोटल आपको सिक्स क्वेश्चन मिलेंगे एंड इन टोटल सिक्स क्वेश्चन में आपको एनी फोर करने होते हैं, ठीक है, एनी फोर करने होते हैं। छः क्वेश्चन में आपके तीन क्वेश्चन जो होंगे वो आपके फिफ्टीन मार्कर होंगे एंड तीन क्वेश्चन जो आपके होंगे वो टेन मार्कर होंगे। तो आपको कोई चार क्वेश्चन करने होंगे, दो आपको फिफ्टीन मार्कर या फिर आप तीन फिफ्टीन मार्कर कर सकते हो एंड एक टेन मार्कर कर सकते हो, डिपेंड ऑन योर ऑप्शंस। इस तरह आपका ईएसआई का पेपर जो क्वेश्चन पेपर होता है इस तरह से आपको फॉर्मेट होता है। हम मूव ऑन करते हैं एंड समझते हैं ईएसआई का पीवाईक्यू एनालिसिस। उससे पहले आपको एक चीज़ और समझनी है, आपका जो क्वेश्चन पेपर है आपका जो प्रीवियस ईयर्स का वो ऐसे फ्रीली मार्केट में अवेलेबल नहीं है। तो उसके लिए हम लोगों ने एस्पिरेंट्स के लिए क्या किया, आपके हम हमने अपनी पीवाईक्यू ईयर क्वेश्चन बुक बनाई है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट में हमारे टेलीग्राम चैनल से, वहाँ पे आपका इसको अपलोडेड मिलेगी आपको, आप जाके फ्रीली अपलोड डाउनलोड कर सकते हो एंड क्वेश्चन पेपर को रिफर कर सकते हो। एंड जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपका क्वेश्चन पेपर सामने होना कंपलसरी है, आपको चीज़ें ज़्यादा समझ में आएगी। हम मूव ऑन करते हैं ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपके आए थे एग्जाम में उसका एनालिसिस करते हैं हम लोग। या तो हमारा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो हमारा पहला टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में आया था, क्वेश्चन वन आपका टू मार्क का था एंड जो टॉपिक जिस आपका सिलेबस है वो सोशल इश्यूज टॉपिक से आया था एंड सिलेबस में अगर हम लोग देखें तो sustainable development and environmental issue topic से आपका क्वेश्चन बना था। क्वेश्चन का नेचर आपका करंट का था एंड जो डिफिकल्टी लेवल था ईजी था। अगर आप करंट अफेयर को अच्छे से फॉलो कर रहे हो रिलीजियसली तो आप क्वेश्चन को कर लोगे। सेकंड क्वेश्चन भी हमारा टू मार्कर का था, वो भी आपका सोशल इशू टॉपिक से था एंड ये भी आपका sustainable development and environmental issue से टॉपिक से आया था एग्जाम में। इसका भी नेचर आपका करंट था एंड ये भी आपका ईजी था क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन अगर हम लोग बात करें, ये भी आपका सोशल इशू से आया था एंड ये भी आपका sustainable development and environmental issue से क्वेश्चन आया था। इस जो नेचर क्वेश्चन का था वो आपका करंट था एंड ये भी आपका ईजी क्वेश्चन था। फोर्थ क्वेश्चन अगर हम मूव ऑन करें समझे, ये भी आपका टू मार्क का था, सोशल इशूज टॉपिक से आपका आया था ये एंड जो आपका सिलेबस का टॉपिक था इसमें सोशल इशूज़ में वो आपका sustainable development and environmental issue से ये भी क्वेश्चन आया था।
जो क्वेश्चन का नेचर था वो करंट था एंड ईजी था। तो अगर हम लोग स्टार्टिंग के 4 क्वेश्चन की बात करें तो ये आपका सोशल इश्यूज से क्वेश्चन आया था, 2 मार्कर का था एंड एक ही टॉपिक से आपका syllabus से क्वेश्चन है, that is sustainable development and environmental issues. क्योंकि जैसा कि आप देखिए लास्ट 3 टू 4 ईयर्स में आपका एनवायरनमेंट लेके आपका बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है एंड उससे उसके अकॉर्डिंगली हमें अपनी इकोनॉमिक जो पॉलिसी डेवलप करनी पड़ रही है वो सस्टेनेबल वे मेथड में करनी पड़ रही है। इस वजह से जो एग्जामिनर है इससे ज़्यादा क्वेश्चन दे रहा है एंड करंट रिलेटेड क्वेश्चन थे एंड ईजी थे। अगर आप करंट अफेयर को अच्छे से कर रहे हो तो आप आसानी से क्वेश्चन कर लोगे। अगर आप 5 एंड 6 क्वेश्चन का हम लोग देखें तो 2 मार्कर थे, दोनों इकोनॉमिक्स से थे एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन से थे, दोनों स्टैटिक क्वेश्चन थे एंड मॉडरेट लेवल के थे। तो अगर आप अपना इकोनॉमिक्स का syllabus का पॉइंट देखो, वहाँ पे हमारा मेंशन है बड़े बड़े अक्षरों में एक international organisation like World Bank हुआ, आईएमएफ हुआ, इन सब जैसे ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन था, इन स्टैटिक क्वेश्चन था। आप अगर ठीक ठाक पढ़े होगे अच्छे से तो आप इस क्वेश्चन को कर लोगे। मूव ऑन करते हैं, समझते हैं क्वेश्चन नंबर 7 का एनालिसिस क्या है। सो बेसिकली हमारा जो क्वेश्चन नंबर 7 है वो 2 मार्कर क्वेश्चन है एंड ये आपका इकोनॉमिक सेक्शन से आया है एंड syllabus का पॉइंट है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। क्वेश्चन आपका स्टैटिक नेचर का था एंड डिफिकल्टी लेवल इसकी मॉडरेट है। अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ बढ़ें, ये भी आपका 2 मार्कर है एंड ये भी आपका इकोनॉमिक सेक्शन से आया है एंड सेम ये भी आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन आया हुआ है एंड ये आपका स्टैटिक इन नेचर है एंड मॉडरेट क्वेश्चन है। अगर आप, आप syllabus को अच्छे से पढ़ रहे हो तो इस क्वेश्चन को कर लोगे। एंड क्वेश्चन नंबर 9 एंड 10 की अगर हम लोग बात करें तो आपका इकोनॉमिक्स से भी बिलोंग करता है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन syllabus के पॉइंट से है, दोनों करंट क्वेश्चन है, ठीक है, आपका एक करंट से रिलेटेड क्वेश्चन है एंड दोनों मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन हैं। अब अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 की बात करें, ये भी 2 मार्कर आपका है, इकोनॉमिक सेक्शन से आया है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से आया है, बट जो इसका नेचर क्वेश्चन का है वो करंट अफेयर से है, बट एक क्वेश्चन टफ है। तो अगर आपको क्वेश्चन ये समझ में आए तो ठीक है, वरना आप इस क्वेश्चन को स्किप करके आगे भी बढ़ सकते हो। अगर आपने करंट अफेयर अच्छे से पढ़ा है, आपको चीज़ें अवेयर हैं तो इसको अटेम्प्ट करना करिएगा, वरना आगे मूव ऑन कर सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 12 की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन का सेक्शन है वो इकोनॉमिक्स आया है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से, स्टैटिक है, टफ क्वेश्चन है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन टफ है। तो बेसिकली अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर 7 से लेकर 12 तक देखें तो सारे 2 मार्कर क्वेश्चन है, सारे इकोनॉमिक सेक्शन से आए हैं एंड सारे ही अपने syllabus के एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से आए हैं। एंड जो, अ, इस क्वेश्चन का नेचर है वो स्टैटिक एंड करंट दोनों मिक्स है एंड डिफिकल्टी लेवल ऑलमोस्ट देखा जाए तो मॉडरेट लेवल के आपके क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं। अब मूव ऑन करें क्वेश्चन नंबर 13 से लेकर 18 तक हम लोग बात करें तो अगर 13 क्वेश्चन की हम लोग बात करें तो अभी 2 मार्कर क्वेश्चन है, सोशल इशू से आपका आया है सेक्शन से, सोशल जस्टिस क्वेश्चन आपका syllabus पॉइंट से क्वेश्चन आया है, आपका ये करंट ओरिएंटेड क्वेश्चन है एंड मॉडरेट लेवल का है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 14 की अगर बात करें हम लोग तो ये आपका 2 मार्कर ये भी क्वेश्चन है एंड ये आपका सोशल इशू आपका पोर्शन syllabus से आया है एंड syllabus के पॉइंट सोशल इशूज में आपका ये सोशल जस्टिस से क्वेश्चन आया है, करंट ओरिएंटेड क्वेश्चन है एंड मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 15 की अगर हम लोग बात करें, ये भी सोशल इशू से आपका आया है सेक्शन से, आपका syllabus आपका है सोशल जस्टिस का, आपका जो पॉइंट है syllabus का सोशल जस्टिस से आया है, स्टैटिक इन नेचर है एंड टफ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 16 का हम लोग बात करें, ये भी 2 मार्कर है, सोशल इशू सेक्शन से आया है, आपका syllabus का पॉइंट यहाँ पे है सोशल जस्टिस एंड क्वेश्चन का जो नेचर है वो स्टैटिक है एंड क्वेश्चन ये भी टफ है।
अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 17 एंड 18 की बात करें तो ये भी दो टू मार्कर हैं, सोशल इशू से दोनों सेक्शन क्वेश्चन आए हैं, दोनों ही आपके सोशल जस्टिस सेक्शन आपके जो सिलेबस के पॉइंट उससे क्वेश्चन पूछे गए हैं एंड दोनों ही आपके करंट ओरिएंटेड क्वेश्चन हैं। एंड यहाँ पे जो डिफिकल्टी लेवल क्वेश्चन की वो मॉडरेट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 13 से लेकर जो 18 तक के क्वेश्चन हैं वो हमारे सारे सोशल इशूज़ के हैं एंड सारे ही आपके टू मार्कर हैं एंड सारे ही क्वेश्चन आपके सोशल जस्टिस से आए हुए हैं, ठीक है। एंड जो क्वेश्चन का नेचर है वो current and moderate, current and static दोनों ही हैं एंड डिफिकल्टी लेवल आपका जो क्वेश्चन का है वो आपका मॉडरेट लेवल का है। अगर आप आगे मूव ऑन करें हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 से लेकर 24 तक की कहानी समझें तो यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन नंबर 19 है वो दो मार्कर का है एंड ये सोशल इशूज आपका सेक्शन से है एंड टॉपिक आपका सेम सोशल जस्टिस से है एंड स्टैटिक आपका करंट यहाँ पे आपका जो स्टैटिक या करंट है तो यहाँ पे आपका करंट आपका ओरिएंटेड क्वेश्चन है एंड डिफिकल्टी लेवल आपका मॉडरेट है। एंड क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें तो हम लोग ये भी 2 नंबर का है, सोशल इशूज से आया है, सोशल जस्टिस से आया है क्वेश्चन ये, ठीक है। करंट क्वेश्चन का नेचर आपका करंट ओरिएंटेड है एंड क्वेश्चन टफ है। तो अगर हम लोग देखें जो सोशल इशूज से आपका जो 2 मार्कर आपका क्वेश्चन आ रहा है वो मेजरली आपका सोशल जस्टिस से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 21 से लेकर 30 तक जाएंगे तो 21 क्वेश्चन में आपका 1 मार्कर है, सोशल इशू से आपका क्वेश्चन पूछा गया है, सोशल जस्टिस सेक्शन से है, आपका करंट ओरिएंटेड है, मॉडरेट क्वेश्चन है। अब 22 की बात करें, ये भी ये 1 मार्कर क्वेश्चन है, ये आपका सोशल इशू सेक्शन से है। अब टॉपिक जो आपका सिलेबस है यहाँ पे आपका एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इन इंडिया है, ठीक है। का जो क्वेश्चन का नेचर है वो करंट है एंड डिफिकल्टी लेवल आपका मॉडरेट है। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें, आपका 1 मार्कर क्वेश्चन है, सोशल इशू सेक्शन से आपके एग्जाम में आया है, जेंडर इशू यहाँ पे आपका टॉपिक है सिलेबस का, आपका जो स्टैटिक इन करंट इन नेचर है ये क्वेश्चन एंड मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन पूछा गया है। 24 आपका जो क्वेश्चन है वो 1 मार्कर है, आपका ई एस इकोनॉमिक्स सेक्शन का ये क्वेश्चन है, मॉनेटरी एंड फिस्कल पॉलिसी आपका सिलेबस के सेक्शन से क्वेश्चन पूछा गया है एंड आपका करंट इन नेचर आपका ये क्वेश्चन है जो आपका नेचर है क्वेश्चन का एंड ईजी लेवल का है। सो बेसिकली अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 से 24 देखें तो 19 20 आपके 2 मार्कर हैं, सोशल इशूज से है, सोशल जस्टिस से आया है, करंट नेचर है एंड क्वेश्चन का लेवल टफ है। 21 से 24 हम लोग जाएं तो 1 मार्कर क्वेश्चन है, सोशल इशूज से ही क्वेश्चन पूछे गए, एक क्वेश्चन आपका इकोनॉमिक्स से है क्वेश्चन नंबर 24 एंड अलग अलग टॉपिक से इसमें क्वेश्चन पूछा गया है एंड करंट बेसिकली ये करंट ओरिएंटेड सारे क्वेश्चन हैं और मॉडरेट लेवल के हैं। हम मूव ऑन करें क्वेश्चन नंबर 25 से लेकर 30 तक हम लोग देखें तो क्वेश्चन नंबर 25 आपका 1 मार्कर है, सोशल इशूज से आया है, सोशल जस्टिस से पूछा गया है, स्टैटिक आपका, आपका जो नेचर है करंट यहाँ क्वेश्चन का वो करंट है, डिफिकल्टी लेवल टफ है। क्वेश्चन नंबर 26 की बात करें तो 1 मार्कर है, इकोनॉमिक एंड सोशल इशू अगर हम सेक्शन देखें तो सोशल इशू से आपको पूछा गया है, टॉपिक आपका जेंडर इशूज है, आपका जो क्वेश्चन का नेचर है वो करंट ओरिएंटेड है एंड डिफिकल्टी लेवल आपका मॉडरेट है। क्वेश्चन नंबर 27 की बात करें, ये भी आपका सोशल इशू से आया है, आपका सिलेबस का टॉपिक यहाँ पे सोशल जस्टिस है, आपका क्वेश्चन ऑफ नेचर आपका करंट है एंड डिफिकल्टी लेवल आपका मॉडरेट लेवल का है। क्वेश्चन नंबर 28 अगर हम लोग बात करें, ये भी 1 मार्कर आपका है एंड सोशल इशू से आपका क्वेश्चन बिलोंग करता है। इंडियन एग्रीकल्चर आपका सिलेबस पॉइंट है, उससे क्वेश्चन आया हुआ है एंड करंट ओरिएंटेड है एंड क्वेश्चन का लेवल जो है आपका वो ईजी है। अगर क्वेश्चन नंबर 29 की हम लोग बात करें तो सोशल इशू से क्वेश्चन आया है and employment generation in India से क्वेश्चन सिलेबस का पॉइंट है, ये उठाया गया है एंड क्वेश्चन का नेचर करंट ओरिएंटेड है एंड मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है। 30 की बात करें, ये भी आपका वन, वन मार्क्स का है, सोशल इशूज से आया हुआ है। जेंडर इशूज से क्वेश्चन पूछा गया है, करंट ओरिएंटेड है एंड मॉडरेट है। तो बेसिकली अगर हम देखें तो आपका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है वो यहाँ पे 2023 का जो पेपर था मोस्टली यहाँ पे आपका सोशल इशूज से ज़्यादा, ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं एंड उसमें भी आपका जो आपका सोशल जस्टिस आपका टॉपिक है सिलेबस का, उससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे हैं। क्वेश्चन का नेचर आपका ईजी से मॉडरेट लेवल है एंड बेसिकली आपका करंट ओरिएंटेड ये आपका टॉपिक रहेगा। तो आपको इस तरीके से आपका ऑब्जेक्टिव का एनालिसिस था। अब थोड़ा सा हम लोग और एनालिसिस करते हैं थोड़ा डीप में जाके। तो यहाँ पे हम लोग देखें अगर वेटेज हम लोग समझे आपका दोनों ही सेक्शन का, आपका ये इकोनॉमिक्स और सोशल इश्यूज में ईएसआई का वो क्या रहा है। तो टोटल क्वेश्चन नंबर आपका आए थे 9 क्वेश्चन इकोनॉमिक्स आए हैं, सोशल इश्यूज से आपके 21 क्वेश्चन आए हैं। एंड जो मार्क्स आपका एलोकेटेड है इकोनॉमिक्स के लिए आपका 17 मार्क्स का क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव में आया है एंड 33 मार्क्स आपका, आपका सोशल इश्यूज से आया है। तो बेसिकली आप यहाँ पे देख सकते हो आपका मेजर जो आपका चंक है 2023 का पेपर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वो सोशल इश्यूज की तरफ इनबैलेंस्ड है। अब आगे मूव ऑन करते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लेवल का, लेवल की बात करें तो 6 क्वेश्चन आपके जो आए थे वो इजी लेवल के थे, मॉडरेट लेवल के 18 क्वेश्चन थे एंड टफ आपके 6 क्वेश्चन थे। तो अगर आप इन दोनों पे ही फोकस करके इनको करते हो तो आपके 24 क्वेश्चन आपके अराउंड सही हो रहे हैं। मार्क्स की हम लोग बात करें तो 10 मार्क्स आपके ईजी लेवल के क्वेश्चन के थे, मॉडरेट लेवल के 29 मार्क्स थे एंड टफ के 11 मार्क्स थे। ठीक है, अब मूव ऑन करते हैं, समझते हैं आपके टाइप ऑफ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या थे। तो बेसिकली यहाँ पे करंट ओरिएंटेड आपके 23 क्वेश्चन पूरे पेपर में पूछे गए हैं आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में एंड स्टैटिक 7 मार्क्स के थे। टोटल जो करंट ओरिएंटेड क्वेश्चन थे उनका मार्क्स जो वेटेज था वो 36 मार्क्स था एंड स्टैटिक में आपका 14 मार्क्स था। तो अगर आप यहाँ पे देखो ईएसआई का जो आपका ऑब्जेक्टिव पेपर आता है आपको ये समझ में आएगा वो आपका करंट ओरिएंटेड आता है जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, और जो क्वेश्चंस होते हैं वो थोड़े से टफ लेवल के भी होते हैं एंड मॉडरेट लेवल के आपके ज़्यादा क्वेश्चंस होते हैं। तो टफ लेवल वाले क्वेश्चन आप स्किप भी कर सकते हो और मॉडरेट एंड ईजी को आप फोकस कर सकते हो। अब मूव ऑन करते हैं, समझते हैं आपको करंट अफेयर कौन सा मंथ का अगर आप करते तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से कर सकते थे। तो अगर आप जुलाई मंथ की करंट अफेयर अच्छे से करते तो वहाँ से आपके 4 क्वेश्चन पूछे गए हैं जिनका मार्क्स आपका टोटल 6 मार्क्स मिले थे। जून आपका मंथ से 4 क्वेश्चन आए हैं, उसके भी मार्क्स वेटेज आपके 6 मार्क्स है। मई मंथ से आपके 4 क्वेश्चन आए हैं जिसका वेटेज आपका मार्क्स का 9 है। अप्रैल मंथ से आपके फोर, 5 क्वेश्चन पूछे गए हैं जिसका वेटेज आपका 9 मार्क्स का है। मार्च मंथ से आपके 4 क्वेश्चन आए हैं जिसका आपका वेटेज 4 मार्क्स है। फरवरी मंथ से आपका कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया, बिफोर फरवरी आपका 2 मार्क्स पूछे गए। तो बेसिकली आप यहाँ पे देख सकते हो आपके एग्जाम से पहले आप अगर आप मैक्स आपको 5 मंथ के करंट अफेयर को ही पढ़ना है अगर आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के आंसर करने के देख रहे हो करंट अफेयर वाले। ठीक है, अब मूव ऑन करते हैं। अब हम लोग डिस्क्रिप्टिव जो क्वेश्चन आपके आए थे ईएसआई के 2023 के उसके एनालिसिस करते हैं। तो अगर हम लोग देखें डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन जो आपका हमारे एग्जाम में आए थे वो हमारे जो करंट ओरिएंटेड थे वो आपके 55 मार्क्स जो वेटेज रखते हैं वो आपके क्वेश्चन आए थे। स्टैटिक के आपके सिर्फ twenty twenty five, twenty marks के जो वेटेज क्वेश्चन थे वो पूछे गए थे। तो बेसिकली देखा जाए ईएसआई का जो आपका पेपर होता है फेज 2 का डिस्क्रिप्टिव वाला, उसमें आपका 73% आपका जो क्वेश्चन पेपर होता है करंट ओरिएंटेड होता है, स्टैटिक आपका 23 होता है। तो बेसिकली ओवरऑल अगर हम ईएसआई सब्जेक्ट की बात करें तो ईएसआई आपका करंट ओरिएंटेड ही आपका पेपर है। आपको अराउंड अराउंड 70 से 80% तक आपके जो क्वेश्चंस मिलेंगे आपको करंट ओरिएंटेड मिलेंगे। तो आपको हेवीली करंट आपका यहाँ पे अच्छे से कवर करना है, बहुत ही हेवीली इन्फ्लुएंस्ड होता है क्वेश्चंस, तो आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। अब हम लोग टॉपिक की अगर बात करें, आपका जो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आया था वो किस टॉपिक से आया था, तो हमारा पहला जो क्वेश्चन जो 15 मार्कर का था वो जेंडर इशूज़ का क्वेश्चन आया था। सेकंड क्वेश्चन हमारा जो 15 मार्कर था वो अर्बनाइजेशन माइग्रेशन टॉपिक से पूछा गया था। थर्ड क्वेश्चन जो हमारा 15 मार्क्स का था वो sustainable development and environmental issues से क्वेश्चन आया था। तो तीन क्वेश्चन जो हमारे थे वो आपके 15 मार्कर थे, वो आपके इन तीनों syllabus के पॉइंट से पूछे गए थे। नेक्स्ट जो हमारे तीन टेन मार्कर क्वेश्चन थे वो आए थे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट ऑफ इंडिया से 10 मार्कर क्वेश्चन पूछा गया था। मॉनेटरी पॉलिसी रिफॉर्म्स इन 1991 से 10 मार्कर एक क्वेश्चन पूछा गया था। And poverty elevation and employment generation in India, इनसे हमारा टेन तीन क्वेश्चन, टेन मार्क्स का तीन क्वेश्चन पूछा गया था। तो बेसिकली हमारे तीन क्वेश्चन यहाँ टेन मार्कर पूछे गए थे, ठीक है, या डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन में। इनमें से आपको कोई चार क्वेश्चन करने थे एग्जाम में। एंड मार्किंग स्कीम अगर हम लोग देखें तो बेसिकली आपका जो टेन मार्कर था वो इकोनॉमिक्स से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे, इकोनॉमिक्स से टेन मार्कर में, एंड फिफ्टीन मार्कर में एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो इकोनॉमिक्स सेक्शन में आपका जो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन फोर पूछे गए थे, एंड सोशल इशूज आपका जो पोर्शन था उससे आपका सिर्फ फिफ्टीन मार्कर में दो क्वेश्चन पूछे गए थे, टोटल फोर टू क्वेश्चन पूछे गए थे। तो अगर हम यहाँ पे देखें, नोट चीज़ नोटिस करें, आपका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है, ठीक है, जो 2023 का जो ऑब्जेक्टिव पेपर था वो आपका सोशल इशू आपका ज़्यादा वहाँ वेटेज रख रहा था मार्क्स में, पर जो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, जो आपका डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पेपर है वो आपका इकोनॉमिक्स जो पोर्शन है आपका वो आपका ज़्यादा वेटेज रखता है as compare to social issues. तो ये थोड़ा सा आपका एनालिसिस था 2023 का। नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपको 2022 आपका 2021 ईएसआई के पेपर का एनालिसिस करूंगा एंड आगे चल के हम लोग आपके रीजनिंग, क्वांट्स एंड इंग्लिश के भी पेपर्स का एनालिसिस करेंगे। तो guys that's all for today. I hope आपको वीडियो के सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी आपको कोई डाउट है, क्वेरी है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए, हम उसे सॉल्व करेंगे। एंड गाइज अगर आप rbi grade b exam की प्रिपरेशन कर रहे हो एंड आपको एक ऐसे प्लेटफॉर्म की रिक्वायरमेंट है जो आपकी होलिस्टिकली हेल्प कर सके आपके प्रिपरेशन जर्नी में, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए एंड हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। यहाँ पे हम टाइम टू टाइम अपडेट करते रहते हैं। So guys once again thanks for watching this video, all the best for preparation, good bye.